Shemaroo के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
kismat ki lakiron se.
अरे भाभी आप आइए बैठिए ना। वैसे भी कल से तो आपको ये मौका मिलने वाला है नहीं, आपका आखिरी दिन है ना इस घर में, तो इसीलिए। अच्छा आप ना मेरे रूम में अच्छे से देख लीजिए, कहीं मेरे कमरे में आपका कोई सामान ना छूट गया हो।
आरती, इस वक्त फिलहाल मैं तुमसे सिर्फ बात करने आई हूँ,
भाभी अब भी वही बातें। भाभी कम से कम अब तो वो बातें करना बंद कर दीजिए। कल आप जा रही हैं तो फिर क्या फायदा ये सब बातें करने का।
क्योंकि आरती हमारे बीच और कोई बात हो भी नहीं सकती है। आरती, मैं कल आखिरी बार तुम्हारे साथ थोड़ा वक्त बिताना चाहती हूँ।
भाभी आपके पति यानी कि मेरा भाई, वो तो आपके साथ दो मिनट बिताना नहीं चाहता, फिर मैं क्यों आपके साथ चल पड़ूंगी?
देखो आरती, इस वक्त अभय एक भाई के नजरिए से सोच रहे हैं, इसलिए उनको ऐसा लग रहा है कि उनकी पत्नी गलत है। यही बात अगर वो पापा जी से सुनेंगे तब शायद जाके उनका नजरिया बदलेगा।
भाभी आप इतना गिर जाएंगी, यही उम्मीद थी मुझे। आखिर आ ही गई ना आप धमकी देने पे।
आरती, जो बात तुम्हें अभी धमकी लग रही है ना, शायद तुम एक दिन समझोगी कि यही तुम्हारी भाभी का तुम्हारे लिए प्यार था। कल नौ बजे हमें निकलना है, तैयार रहना। आरती, कल तुम्हारे सामने कुणाल के घिनौने चेहरे का पर्दाफाश करके रहूंगी।
आखिर करना क्या चाहती हैं अब ये?
आंख है भरी भरी और तुम मुस्कुराने की बात करते।
जिंदगी खफा खफा।
अबे संभाल के, तू तू ठीक है ना?
मेरा भाई, मेरा मेरा भाई सबसे अच्छा, सबसे अच्छा भाई। भाई की तकलीफ समझ जाता। तुझे कैसे पता चला?
आराम से।
मैं मैं ठीक हूँ।
तू ठीक ठीक है? तू तू ठीक नहीं है मेरे भाई। बहुत दिनों से देख रहा हूँ कि कोई बात है जो तुझे परेशान कर रही है। भाई बोलता है ना मुझे, तो मुझे बता बता मुझे परेशानी क्या है। देख, मैं जानता हूं कि अभी तेरे सर पे बहुत परेशानी है, लेकिन ऐसे शराब के नशे में धुत होकर किसी भी समस्या का हल नहीं निकलेगा। देख, अगर अगर पैसे की परेशानी है तो कुछ दिन काम चलाने के लिए मैं तुझे पैसे देता हूँ, उधार समझ के ले ले, बाद में दे देना। लेगा ना मेरे भाई?
तू तू नहीं दे पाएगा।
वो सब मैं देख लूंगा। तू बता कितने पैसे चाहिए तुझे, बोल।
एक करोड़ देगा?
एक करोड़? इतने पैसे क्यों चाहिए तुझे?
क्यों क्यों चाहिए मुझे? बहुत कुछ खरीदना है। वफादार रिश्ते, खुशियां, सुकून, प्यार, मैं सब खरीदूंगा। और तुझे पता है क्यों? क्योंकि सब मिलता है बाजार में। मैं भी लूंगा, मैं भी जाके खरीदूंगा।
अबे तू ये सब क्या बोले जा रहा है तू?
तू मेरी चिंता मत कर, मुझे ना समझ में आ गया है। मेरी मेरी किस्मत की लकीरों में है ही नहीं है। पर मेरे भाई वो मेरे बारे में सोचता है, मुझे बहुत अच्छा लगा। चलता हूं मैं।
चल मैं मैं तुझे छोड़ देता हूँ।
मुझे तो सब छोड़ देते हैं, रहने दो, मैं अकेला चला जाऊंगा। मेरा भाई सबसे अच्छा है।
अरे संभाल के। ठीक हूँ। और तुम और तुम मुस्कुराने की।
भगवान अभी ठीक हो जाएगा बेटा, बस सब्र रखो थोड़ा।
बहुत दर्द हो रहा है।
कीर्ति, क्या क्या हुआ तुम्हें?
देखिए ना वरुण बेटा, अचानक इनके पेट में दर्द उठा है, समझ में ही नहीं आ रहा क्या करें।
तो डॉक्टर को बुलाया?
हाँ बुलाया है, वो आ गई।
डॉक्टर आइए, देखिए पता नहीं अचानक इतना पेट में दर्द हो रहा है उसे।
आइए लेटिए, मैं देखती हूँ।
आराम से। कीर्ति रिलैक्स।
बेटा बिल्कुल चिंता मत कीजिए, सब ठीक हो जाएगा। हाँ अभी दर्द कम हो जाएगा,
बी पी तो नॉर्मल है। लगता है इन्होंने कुछ ऐसा खा लिया है जो इनको सूट नहीं किया, पेट में इन्फेक्शन हो गया है। मैं इनको इन्फेक्शन का इंजेक्शन दे रही हूँ जिससे वो ठीक हो जाएगी।
आ!
उफ, एक नई मुसीबत। ये लोग एक पल के लिए हमें अकेला नहीं छोड़ने वाले। फिर हम जाएंगे कैसे?
कीर्ति नहीं, लेटी रहो, डॉक्टर ने कहा ना तुम्हें आराम करना है। डॉक्टर अब इस इन्फेक्शन का असर बच्चे पे तो नहीं पड़ेगा ना?
फिक्र मत कीजिए, ऐसा हो जाता है। मैंने इन्फेक्शन के लिए इंजेक्शन दे दिया है तो दर्द कम हो जाएगा।
जी।
मैंने कुछ दवाई लिख के दे दी है, अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो प्लीज बता दीजिएगा।
जी आइए, मैं आपको छोड़ देता हूँ।
सब ठीक हो जाएगा। हाँ
और एक बात, इन दवाइयों के असर से रैश जैसा हो सकता है, तो डरने की कोई बात नहीं, कुछ दिनों में ठीक हो जाएगा।
यहाँ से निकलेंगे कैसे? कुछ सोचना पड़ेगा, क्योंकि कल का दिन हमारे लिए बहुत खास होने वाला है।
Shraddha, हमें ना बहुत डर लग रहा है, कल का दिन ना यार या पार होने वाला है। अरे उस कुणाल मगरमच्छ की हिम्मत तो देखो, घर का पता पूछ रहा था हमसे।
बुआ जी, मैं जानती हूँ आप सब संभाल लेंगी, पर आपने उस कुणाल से कहा क्या?
अरे क्या कहते, हमारी सांस फूल गई थी, डर लग रहा था हमें। अरे हम पता बताने ही वाले थे।
कहीं आपने सब कुछ बोल तो नहीं दिया?
इतने भी कमजोर नहीं है हम, हमने ना बात यूं घुमा दी, लेकिन हमने बात क्या घुमाई, उसने उस बात को पकड़ लिया। अरे हमसे पूछने लगा, रीटा जी आपको क्या नहीं पसंद है, क्या पसंद है, करके सवालों का पहाड़ हमारे सर पे डाल दिया। ये देखो अभी भी टिडिंग टिडिंग बंद नहीं हो रही है उसकी। परेशान हो गए हम इससे।
बुआ जी, आप ना इसे एक आखिरी मैसेज डालिए।
क्या?
यही कि कि आप उसे बहुत प्यार करती हैं।
क्या? पागल हो गई हो तुम? अरे हम अपनी लाश से ये हसीन शब्द ना बुलवाए, और वो भी वो लीजी लीजी मगरमच्छ के लिए, बिल्कुल भी नहीं।
प्लीज देखिए, आप जानती हैं ना हम ये सब कुछ सिर्फ उसे फंसाने के लिए कर रहे हैं, और ये मैसेज डालने के बाद आप आप फोन स्विच ऑफ कर लीजिएगा, कल की कल देखेंगे। प्लीज बुआ जी।
हमें आपसे बहुत प्यार है।
आंख है भरी।
ये बदतमीज, तूने शराब पी रखी है इसे।
नहीं नहीं पिए।
अरे ठीक से खड़ा नहीं रह पा रहा है, झूठ बोल रहा है हमसे।
बुआ जी, आप तो जानती हैं ना घर के हालात अभी ठीक नहीं है, ये बहुत परेशान है इन दिनों। आप प्लीज बुआ जी अभी कुछ मत बोलिए इन्हें।
एक मिनट, घर में पहली बार परेशानी नहीं आई है और इससे पहले तो इसने कभी ऐसा नहीं किया। सीधा खड़ा रहे।
बुआ जी, बुआ जी प्लीज, मैं संभाल लूंगी, आप जाइए आराम कीजिए प्लीज बुआ जी।
उठ, सीधा खड़ा रहे।
आज तो आज तो बहुत खुश हो गई ना तुम। इस इस जेल में आखिरी रात है, फिर आजादी। बताओ, सब अच्छा पति मिलेगा तुम्हें? तुम्हारे कपड़े खुद बांध रहा नहीं मिलेगा, देख लो। अरे सच बताऊं, ये ना बहुत अच्छा है। तुम ना अपनी दूसरी शादी में इसे ही पहनना, इसमें ना तुम्हारा बोलापन अलग ही निखर के आता है, सामने वाले को पता ही नहीं चलता कि उसका बेवकूफ बन रहा है। अरे ये शादी वाली बात पे विदाई वाले आंसू क्यों? तुम तो इस घुटन से, इस घर से, मुझसे आजाद होने वाली हो ना। अरे क्यों? ये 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 इस सोफे पर सोती हो ना तुम, ले जाओ इसको भी। तुमसे जुड़ी कोई चीज नहीं चाहिए मुझे।
इसे भी लेकर जाऊं। अरे नहीं नहीं नहीं, वो उसे रहने दो यार, मैं तो हर बात पे ही धोखा खा जाता हूँ। ये सोफा रहेगा ना तो मुझे ना तुम्हारी तुम्हारी बेवफाई की, तुम्हारी धोखे की याद दिलाता रहेगा। मेरा दिल, मेरा दिमाग ठीक रहेगा, रहने दो। पर ये ये शीशा तोड़ दूंगा, क्योंकि इसमें मुझे मेरी मेरी हारी हुई जिंदगी की परछाई दिखती है। इसे तोड़ दूंगा मैं। अब तुम कल चली जाओगी, मैं मैं सब संभाल लूंगा अकेला, अपने घर वालों को भी संभाल लूंगा अकेला।
बस कीजिए अब।
अरे कर तो दी बस, अब मान ली हार मैंने। मैं तुम्हारे लायक ही नहीं था, पा लिया किसी और ने तुम्हें। अरे कुछ बोला तुमने? मुझे सुनाई नहीं दिया कुछ। बोला तुमने कुछ?
मैं तब से चुप हूं इस उम्मीद में कि कि शायद शायद आप मेरे इस चुप्पी के पीछे का दर्द समझ सकेंगे, लेकिन नहीं।
दर्द? अरे वाह वाह यार, ये ये दर्द की बातें ना कितनी सच्ची लगती, पर अब मुझे पता है ये ये सिर्फ एक झूठ है। तुम ये सारी खट्टी मीठी प्यारी बातें हैं ना उस, उस कुणाल से करो जाके।
बहुत बोल लिया है आपने, आप चुप।
हाँ, बहुत बोल लिया। तुम्हें पता है तुमने मुझे पहला तोहफा क्या दिया है? दर्द, जिंदगी भर का दर्द, और उसके साथ उसके साथ जिंदगी भर का पछतावा एकदम मुफ्त। कल का दिन ना मैं जश्न मनाऊंगा, अरे ढोल बजाऊंगा, पूरे मोहल्ले को नचाऊंगा, खुद भी नाचूंगा। मेरी आजादी का दिन है, तुम भी नाचो ना मेरे साथ। चलो उठो, चलो मेरे साथ नाचो, नाचो नाचो। कल से तुम्हारा ये एहसास, तुम्हारी ये खुशबू मेरी जिंदगी से हमेशा हमेशा के लिए खत्म। बस रह जाएगी बेवफाई की याद। कल होगा तुम्हारा इस घर में आखिरी दिन, मेरी जिंदगी की नई सुबह।
स्वीटू, स्वीटू क्या हुआ? तुम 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 ठीक हो ना?
वरुण जी हमारा चेहरा,
अरे ये ये कैसे हुआ?
हम कहते थे ना, हम कहते थे ना कि हमें वो देसी घी का खाना नहीं खाना, माँ सुनती ही नहीं है। ये देखो क्या हो गया, अभी हफ्तों तक नहीं जाएगा।
स्वीटू रिलैक्स, कुछ भी नहीं हुआ है, तुम टेंशन मत लो। ये जो हुआ है ना वो मेडिकेशन की वजह से हुआ है, कुछ दिन में अपने आप ठीक हो जाएगा।
थोड़े दिन वरुण जी, हमारे पास आज शाम तक का भी टाइम नहीं है, आप आप दिन की बात कर रहे हो।
क्यों, शाम को क्या है?
अरे शाम को हमारा पहला टेस्ट।
टेस्ट? किस चीज का टेस्ट?
वरुण जी, वो हमारा पहला सोनोग्राफी का टेस्ट है।
स्वीटू, आज हमारे बेबी की मुंह दिखाई है, तुम्हारी नहीं है। फिर भी अगर तुम्हें टेंशन हो रही है कि तुम कैसे दिखोगी, तो मेरे पास एक इलाज।
क्या?
एक सेकंड, ये देखो, परफेक्ट, बहुत अच्छी लग रही हो। ये देखो, अब किसी को कुछ भी नहीं दिखेगा, है ना?
वरुण जी, कहीं आज का हमारे सेल्फ टेस्ट का पहला मौका आखिरी ना बन जाए। अब हम कैसे ऑडिशन देंगे इस चेहरे के साथ? कुणाल जी तो बहुत भड़क जाएंगे।
हे भगवान, आज तो देर नहीं हो सकती है। बुआ जी, आज के लिए आप तैयार हैं ना?
श्रद्धा, वैसे तो हम तैयार हैं, लेकिन हमारा दिल देखो जोर जोर से धक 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 कर रहा है।
बुआ जी, आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए। आज आपके हाथों हमारी किस्मत की लकीरें खींची जाएंगी। मैं घर पे ये बात किसी को नहीं बताऊंगी, लेकिन एक बार, सिर्फ एक बार मेरे कहने पे जो पता मैंने तुम्हें भेजा है वहां चली जाओ, तुम्हें उस कुणाल की असलियत अपने आप पता चल जाएगी। और अगर तुम्हें मेरी बात पर अभी भी यकीन नहीं हो रहा है ना, तो तुम मुझसे आज मिलने के लिए कहो, तुम देखना वो तुम्हें मना करेगा।
अब क्या चाहिए उसे? एक मिनट। हाँ
हेलो
हेलो कुणाल, आ, अभी कहाँ हो तुम?
जान, मैं ना आज लखनऊ आया हूँ जरा काम से। तुम्हारे लिए ना चिकन की स्पेशल वाली कुर्ती लेके आऊंगा कल, पक्का। ठीक है चलो, अच्छा अभी मुझे लेट हो रहा है, मैं करता हूँ, ठीक है बाय।
बाय।
चलिए आज मिलते हैं आपसे रीटा जी।
एक बार जो ये एड्रेस भेजा है इस पर आ जाओ तो फिर तुम्हें खुद सब कुछ पता चल जाएगा।
हेलो,
हेलो कुणाल जी, हम आ चुके हैं, आप आ जाइए। और हाँ, हमने बैंगनी रंग का सूट पहना है।
बस अब और इंतजार नहीं, आ रहा हूं मैं आपके पास।
कुणाल जी कहाँ जा रहे? हम ही हैं रीटा।
माफ कीजिएगा, मुझे थोड़ा काम। आपने अपनी उम्र बीस बाईस साल के आसपास बताई थी ना?
हाँ, वो उसमें थोड़ा पाँच छह साल जोड़ दीजिए।
बस पाँच छः, मेरा मतलब माफ कीजिएगा आपको देखने से लगा ही नहीं।
हाँ,
मेरा मतलब आ, माफ कीजिएगा, मेरी एक मीटिंग आ गई तो मुझे जाना पड़ेगा।
अरे अरे कोई बात नहीं कुणाल जी, हम ही पागल है, आपके बारे में पता नहीं क्या क्या सोचने लगे, क्या क्या सपने देखने लगे। हमें लगा हम आपसे मिलेंगे, आपके साथ कॉफी पिएंगे, अपनी पसंद के आपके लिए कपड़े खरीदेंगे, पर हम समझ सकते हैं हम आपके लायक नहीं, इसलिए आप हमें पसंद नहीं करते।
अरे ऐसा कैसे मान लिया आपने? अब आपकी गलतफहमी तो दूर करनी ही पड़ेगी ना। माफ करेंगी ना मुझे आप?
जी जरूर, मगर आपको ये बताना होगा कि कौन सी कौन सी गलती के लिए आपको माफ करना होगा।
माफी दीजिए, क्योंकि जो बात मुझे आपको सबसे पहले बतानी चाहिए ना, वो अब बता रहा हूं। आपकी आवाज और ये ये आंखें ऐसी हैं कि बस देखता रहूं, सुनता रहूं।
पतीला भर के झूठ परोस रहा है मगरमच्छ कहीं का।
सच सच बताइएगा, आपने अपनी उम्र बढ़ा के बताई ना मुझे। हम दोनों में दूरियां बनाना चाहती हैं ना। बाईस साल से ना एक दिन ऊपर नहीं है आप।
मगरमच्छ।
हाँ, क्या
<laughs> मछली, आपकी आंखें बिल्कुल मछली की तरह है, इसीलिए जाइए। आपके झूठ के लिए हमने आपको माफ किया। और हाँ, हम आपके लिए एक तोहफा लेकर आए, आप मना तो नहीं करेंगे? माफ कीजिएगा हमें, एक और तोहफा आपके लिए लेकर आए।
सच? अरे रीता तुम भी न...
हाँ,
मेरा मतलब रीता जी, दिखाइए ना।
लेकिन क्या है ना, हम आपको तोहफा तो दिखाएंगे, लेकिन आपको अपनी आंखें बंद करनी होगी, क्योंकि क्या है ना, जब आप अपनी आंखें खोलेंगे तो तोहफा देखने का मजा ही कुछ और है। चलिए आंखें बंद कीजिए।
अब हम तो आपके गुलाम हो गए। चलिए ऐसा ही सही, अब मुझसे और इंतजार नहीं हो रहा है। आंखें खोल के दोबारा आपका खूबसूरत चेहरा फिर से देखना। तोहफा महंगा हो तो इंतजार कैसे हो, अब दिखा भी दो। क्या बदतमीजी है?
आरती,
मैं तुम्हें तुम्हारे पैरों पर खुद ही कुल्हाड़ी मारने नहीं दे सकती हूँ। तुम उस लड़के से नहीं मिलोगी।
तुम्हारे लिए मैंने अपने परिवार से लड़ाई की, क्या कुछ नहीं किया मैंने, और तुमने, तुम मुझे ही धोखा दे रहे हो। शायद मैं ही गधी थी जो तुम्हारे चक्कर में आके मैंने क्या कुछ नहीं किया।
नहीं आरती, ऐसा नहीं है। अरे तुम्हें तो पता है तुम्हारी ये, ये श्रद्धा भाभी एक मौका नहीं छोड़ती मुझे फंसाने का। जिसके पास तुम हो, मुझ जैसा कोई लड़का ऐसी ऐसी आंटी के चक्कर में क्यों फंसेगा? तुम ही बताओ।
हे आंटी किसको बोल रहे हो? और हमारी आरती से दूर रह। हमारा नाम ऋतु है, ऋतु बुआ। अब तू देख तुझे कैसे अंकल बनाते हैं हम। देखो आरती, इसमें इसकी सारी करतूतें हैं।
आरती, तुम किसका यकीन करोगी? इन लोगों का जो हमेशा मेरे पीछे पड़े रहते हैं, या उसका जो तुमसे इस दुनिया में सबसे ज्यादा प्यार करता है?
प्यार, प्यार शब्द का मतलब भी जानते हो तुम क्या होता है? प्यार के नाम पे ना तुमने सिर्फ मुझे धोखा दिया है, सिर्फ झूठ बोला है तुमने। मुझे ना अब कोई सफाई नहीं चाहिए, हो गया बस, कुछ नहीं सुनना मुझे। एक चीज बता दो, क्यों किया तुमने मेरे साथ ऐसा? क्यों बोलो? आज के बाद ना तुम मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना और ना ही मुझे फोन करने की कोशिश करना, क्योंकि तुमने ना सब बर्बाद कर दिया है, सब खराब कर दिया है तुमने।
आरती चलो।
मेरा साथ मत छोड़ो आरती।
साथ तो तुमने छोड़ा है कुणाल, अब हाथ छोड़ो मेरा, हाथ छोड़ो कुणाल।
ऐसे कैसे छोड़ दूं बेबी? बहुत खर्चा कराया तुमने मेरा। जब तोहफे दे रहा था तब तो धोखा नहीं दिखाई दिया तुम्हें मेरा।
तब तो दोनों हाथों से ले रही थी। हम्म,
बहुत अच्छा हुआ जो तुम्हारा ये रूप भी देख लिया। तोहफा चाहिए ना तुम्हें, ये लो। यही रिंग दी थी ना तुमने प्यार के नाम पर, और ये ये भी दिया था ना तुमने, इसे भी रखो तुम। कुछ नहीं चाहिए तुम्हारा मुझे।
तुम ऐसे मुझे नहीं छोड़ सकती, मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा आरती।
हाथ छोड़ो मेरा, छोड़ो कुणाल।
हाथ छोड़ो आरती का।
वो मैं और आरती देख लेंगे, समझी?
श्रद्धा तुम ठीक हो?
कुणाल, तुम्हारी हिम्मत कैसे मेरी भाभी को हाथ लगाने की?
तुम क्यों सुन रही हो उसकी आरती? ये तो चाहती है हम अलग हो जाएं।
सही नाम रखा है सबने तुम्हारा, नालायक। घर की मुश्किलें कम नहीं हो रही, दुकान में आग लगकर राख हो गई है दुकान। लेनदार सर पर बैठे हैं और इन्हें चिंता ही नहीं है। कर लो बड़ी बड़ी बातें इनसे।
अरे पर कोशिश तो कर रहा है ना ये, और अगर आप इतनी देर यहाँ खड़े रहे तो आपकी पैर की तकलीफ और बढ़ जाएगी।
और मेरी तकलीफ ये है, हालत देखिए इस कमरे की। तुम श्रद्धा को कुछ भी कह लो, लेकिन सच तो ये है कि श्रद्धा के बिना ये कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं। आज तक क्या किया इसने, क्या साबित किया इसने? कोई जिम्मेदारी उठाई है इसने?
चाचू क्या हो गया? कुछ बात हुई है क्या?
जिसको ऐसा गैर जिम्मेदार बेटा मिला हो वो रोने के अलावा और क्या कर सकता है? बस आंसू पी रहा हूं मैं। हाल देखा इसका? तुम रहने दो, दुकान मैं खुद संभाल लूंगा, तुमसे ना हो अब कुछ।
मुझे बहुत कुछ खरीदना है, वफादार रिश्ते, खुशियां, सुकून।
प्यार, मैं सब खरीदूंगा क्योंकि सब मिलता है बाजार में।
अब चाचू, वो एक्चुअली मैं आपको ये बताने के लिए आया था कि पापा नीचे गाड़ी में आपका वेट कर रहे हैं। आप चलिए, मैं अभी से बात करता हूँ।
खुद का अपना जवान बेटा, लेकिन हॉस्पिटल ले जाने के लिए बड़े भाई का बेटा आ रहा है। अरे कुछ शर्म है कि नहीं तुम में?
चलिए चलिए।
अभय, चाचू के सामने अपना हुलिया, अपनी हरकतें ठीक रखा कर, ऐसी बी पी बढ़ता है उनका।
तू मत शुरू हो जाना, सर आगे घूम रहा मेरा।
सही नाम रखा है सबने तुम्हारा, नालायक। घर की मुश्किलें कम नहीं हो रही और इन्हें चिंता ही नहीं है। कर लो बड़ी बड़ी बातें इनसे। जिसको ऐसा गैर जिम्मेदार बेटा मिला हो वो रोने के अलावा और क्या कर सकता है।
जब Shraddha इस घर से, मेरी जिंदगी से चली जाएगी ना, बेटे होने के सारे फर्ज सारे फर्ज निभाऊंगा पापा।
हिम्मत कैसे हुई तेरी हमारे घर की बहू को ऐसे धक्का मारने की?
अब आप दोनों बिल्कुल चुप। चलो तो।
छोड़ो छोड़ो उसका हाथ।
मैंने कहा आरती का हाथ छोड़ो।
आप! अरे क्या कर रही हो आंटी?
ए आंटी होगी तेरी माँ। अभी तो पांच मिनट पहले बेबी की आंखें बहुत पसंद है, बेबी की आवाज बहुत अच्छी लग रही थी, अचानक अब आंटी। अब तू देख ये आंटी तुझे पटक पटक के कैसे मारती है। तू हमारी आरती को फंसा रहा था, अभी उसकी रितु बुआ जिंदा है।
तेरा इलाज ना मुझे पहले दिन ही कर देना चाहिए था। ये सब तेरा ही किया था है ना?
आज के बाद तुम आरती के आसपास भी नजर नहीं आओगे। ना तुम उसे फोन करोगे ना उसे मिलने की कोशिश करोगे, समझे?
निकलो, निकलो यहां से।
आरती, आरती अपनी रितु बुआ के होते हुए क्यों रो रही हो? रोना बंद करो। देखो देखो सब ठीक हो गया, नहीं रोओगी तुम। तुम्हें पता है मैंने उस कुणाल को ना मगरमच्छ कह दिया, लेकिन उसे समझ में ही नहीं आया। सब हमारी तरह इतने समझदार नहीं होते। अब रोना बंद करो और देखो वक्त रहते सब कुछ हमें पता चल गया। अरे तुम रोना बंद करोगी तब तो तुम शुक्रिया अदा करोगी ना। हमारे परिवार का सच्चा रक्षक तुम्हारी ये भाभी श्रद्धा। तुम्हें पता है उस गधे से बचाने में सिर्फ और सिर्फ इसका दिमाग लगा हुआ था। तुम्हारी भाभी ने ये सब किया है।
भाभी thank you so much, आपने मुझे सच में बचा लिया।
अरे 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 ये क्या बात हुई? हाँ हाँ माना कि श्रद्धा ने दिमाग लगाया था, लेकिन देखो मैदान में तो हम उतरे थे। जरा हमारे भी गले मिल लो। हम्म, आ जाओ। बस रोना बंद कर। तुम्हें पता है आरती, हमने मन्नत रखी थी कि अगर सब कुछ ठीक हो जाएगा तो हम मंदिर जाएंगे। तो अब हम मंदिर होकर आते हैं, तुम दोनों सही सलामत घर पहुंचो, ठीक है? और अब रोओगी नहीं, हंसो हंसो।
दिल भर आता ना तुम्हारा कुणाल का नाम सुनते, तो क्यों हो मेरे साथ तुम? ये सात दिन का नाटक करके क्यों चोट पहुंचाना चाहती हो मुझे? और अभी बोलना चाहती हूँ या फिर कुणाल?
श्रद्धा क्या हुआ? कुछ नहीं बुआ जी। इसे संभाल कर साथ ले जाओ। हम्म, जाओ जाओ तुम। अरे श्रद्धा, क्या हुआ श्रद्धा? तुम तो ऐसे गले मिल रही हो जैसे हमेशा के लिए इस घर से विदा हो रही हो। क्या हुआ? सब सब ठीक है? जो तुमने आरती के लिए किया कोई नहीं करता है किसी के लिए। देखना जैसे ही तुम घर पहुंचोगी बहुत सारा प्यार तुम्हें मिलेगा।
भाभी घर चले?
हाँ, हम दोनों जाएंगे, मगर अपने अपने घर।
अरे दिखा तो सही कीर्ति।
नहीं।
अरे दिखाएगी नहीं तो कैसे बताऊंगी बेटा मैं। अरे दिख... हे भगवान, तुम ये स्किन एलर्जी से परेशान हो गई। शोर तो ऐसे मचा दिया था, मुझे लगा पता नहीं क्या हो गया। हल्दी चंदन लगा देती हूँ, देखना दो मिनट में ठीक हो जाएगा। मैं लेकर आती हूँ।
मम्मी, आपको कभी हमारी फिक्र हुई है जो आज होगी?
कीर्ति, तुम्हारे लिए देसी घी का लड्डू लेकर आई हूँ। तुम्हारे लिए, तुम्हारे बच्चे के लिए बड़े फायदेमंद होंगे।
आप भी देसी घी के लड्डू? अच्छा ठीक है, खा लेंगे।
देख बेटा, अब तू माँ बनने वाली है, तुम्हारे ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारियां आएंगी। तुम्हें अपने व्यवहार में थोड़ा बदलाव लाना होगा, ठीक है? कीर्ति, ये बदबू कहाँ से आ रही है?
हमें तो कोई बदबू नहीं आ रही।
बदबू?
अरे मम्मी नहीं आ रही बदबू।
तो रुक, आ रही है बदबू, यही कहीं से आ रही है। छी कीर्ति, पता नहीं कब से ये खाना यहाँ पर सड़ रहा है और तुम ना सफाई तो छोड़ो, तुम ये ये सब क्या है कीर्ति?
अरे हम इसे फेंकना ही भूल गए। अरे वो माँ के सामने ले जाकर फेंकते तो उनका दिल टूट जाता ना।
मतलब?
सौ बार उन्हें समझाए हमें ये घी वाला हलवा नहीं खाना, हमें नहीं पसंद है, हमें ना बाहर का कुछ चटपटा सा खाना है। पर नहीं, हर बार ये हलवा लेकर आ जाती है, पौष्टिक है पौष्टिक है। एक बात ना सौ बार समझाओ, समझ ही नहीं।
यशवी जी, हम बाहर बैठ के चाय नाश्ता कर लेते हैं। इसे भी फेंको, कितनी बदबू आ रही है इसमें से।
एक मुसीबत तो खत्म हुई, अभी दूसरी मुसीबत का क्या करूं? कैसे निकलूं इस घर से बाहर?
भाभी, अगर आपके जैसा कोई घर में हो तो कभी कोई किसी मुसीबत में ही ना फंसे। मैंने आपके साथ जो इतना बुरा बर्ताव किया, क्या आप उन सबको कभी भुला पाओगे? क्या आप कभी माफ करेंगी मुझे?
आरती, जो बात बीत गई है उसके बारे में सोच के क्या फायदा। रोना बंद करो और अब सिर्फ अच्छी बातें। चलो अपने कमरे में जाओ और आराम करो।
मैं देख रहा था तुम यहां मजे से घूम रही थी। हाँ, मुझे लगा तुम्हें याद दिला दूं। सात दिन तुम्हारे आज खत्म हो गए इस घर में, और हमारा ये जो ये रिश्ता था ना, वो भी खत्म। चलो निकलो यहां से।
कुणाल जी, हम हैं कीर्ति।
नहीं काम करना है तो सीधे बोल दो ना, और दूसरों का वक्त बर्बाद मत करो। टाइम देखो, इतनी देर कैसे हो गई?
आप चिल्ला क्यों रहे हैं हम पे? बस पंद्रह मिनट लेट तो आए हैं, इसमें ऐसा क्या हो गया? आसमान गिर गया क्या? और आपको क्या पता कि कैसे बच बचा कर हम अपने घर वालों से यहाँ तक पहुंचे।
अपने परिवार की बात ना तुम मत ही करो। तुम, मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं तुम्हें आगे ले जाने की। तुम्हारी बहन अगर बार बार मेरे रास्ते में आई तो
क्या किया दीदू ने?
चिंता मत करिए, ये ऐड आप ही करेंगी। आपकी दीदू ने ना मुझे धमकी दी है आपसे दूर रहने के लिए, लेकिन मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप ये कॉन्ट्रैक्ट साइन करिए। हमें शूटिंग शुरू करनी है कीर्ति जी, इसे खोलकर बार बार निहारने का वक्त नहीं है। भरोसा है तो साइन करिए।
पढ़ लेना चाहिए था कीर्ति बेबी, क्योंकि जब पता चलेगा क्या साइन कर दिया तुमने, होश उड़ने वाले हैं तुम्हारे।
ये है कीर्ति।
कीर्ति जी, अरे काफी तारीफ सुनी है आपकी कुणाल जी से, तो तैयार है आप?
हाँ। एक मिनट, अरे ऐसे घूंघट में शूट नहीं करते कीर्ति जी, हटाइए इसे।
अरे ये क्या कर लिया कुणाल भाई, ये क्या?
आप एक काम करिए, आप सुनिए, इधर आइए। हम एक काम कर सकते हैं कि हम ऐसा करते हैं कि हम दो बार में कर लेते हैं, बिफोर आफ्टर, है ना? तो जब ये ठीक हो जाएंगी तो दूसरा वाला ले लेंगे। गुड है,
ठीक है, चलिए आप लेके आइए।
चलिए
आप रेडी हो जाए, हम शूट स्टार्ट करते।
क्या हुआ?
अच्छा हुआ एड शूट था। हम एक काम करेंगे, पहले ये जो आपका चेहरा है ना, फर्स्ट शूट के लिए पिंपल वाले चेहरे को आज शूट कर लेते हैं, और उसके बाद जब आप ठीक हो जाएंगी तो दूसरे का शूट।
हाँ।
कि क्रीम ने क्या चमत्कार कर दिया। बढ़िया है?
हाँ।
तो चलिए रेडी हो जाइए।
क्या हुआ श्रद्धा, तुम्हें न्योता देना पड़ेगा क्या? तुमने सुना नहीं अभय ने क्या कहा? निकलो यहाँ से।
सोनिया, ये क्या तरीका है बात करने का? और वैसे भी ये श्रद्धा का घर है, तो वो क्यों जाएगी यहाँ से? अभय, ये क्या हो रहा है?
जब ये बाहर के अनजान इंसान के साथ रिश्ता निभाना चाहती है तो क्यों बांधना उसको उसके घर के साथ? मम्मी
अभय, श्रद्धा रुको। अरे होश में हो तुम? पता है तुम क्या बोल रहे हो कि पूरा दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा।
मम्मी होश में तो मैं अब आया हूं, और जब आपको इसकी सच्चाई का पता चलेगा ना, जब आपको पता चलेगा कि जो आज तक ये दिखाती आई है वो सब एक झूठ था।
अभय चुप हो जाइए। ये कैसी बेहुदा बातें आपकी जबान से निकल रही हैं? आपकी जबान फिसल रही है क्या?
जब ये अनजान आदमी के साथ फिसल सकती है तो मेरी जुबान भी लड़खड़ा सकती है।
मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है इसको उसके साथ। अरे इस घर की चौखट तक भी आया वो।
श्रद्धा, हम तुमसे पूछ रहे हैं, अबे क्या बोल रहा है? जो भी बात है तुम हमसे बोलो। अरे बोलो श्रद्धा।
मम्मी जी, अब मेरा कुछ भी कहना मायने नहीं रखता है। मैं मैं चलती हूँ। आरती, अपनी जिंदगी का अगला हर कदम बहुत संभाल कर रखना, अपना और घर वालों का बहुत ध्यान रखना, पूरी जिम्मेदारी के साथ।
बेरंग दुनिया में एक रंग हो तुम्ही, कैसे भूलूं तुम्हें, हर याद हो तुम्ही।
क्यों बढ़ रही है अपनी ये दूरी, कैसी लिखी है उसने ये कहानी, किस्मत की लकीरों से।
अरे Shraddha जी, कभी हमें भी शुक्रिया बोलने का मौका दीजिए।
शुक्रिया। क्यों?
क्योंकि अब ये रोज रोज के ड्रामे से ना मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। मुझे सिर्फ अपने काम पे ध्यान देना है और ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हो पाया Shraddha.
क्यों बढ़ रही है अपनी ये दूरी, कैसी लिखी है उसने ये कहानी, kismat ki lakiron se, kismat ki lakiron se खोया क्यों मैंने तुझको अपने नसीबों से, kismat ki lakiron se, kismat ki lakiron se.
अब है ये तुमने क्या किया? हाँ? रिश्तों का मजाक बना दिया तुमने। अरे कल तक तो उसके नाम का झंडा लेकर खड़े थे तुम, और आज उसे घर से ही निकाल दिया। तुम्हें नहीं लगा कि पापा और हमसे बात करना जरूरी है? बस फैसला ले लिया।
हाँ भाई, इतना सब कुछ आपके मन में चल रहा था और आप आज ऐसे हमें ये सब बता रहे हैं। आपने जो कुछ भी देखा हमें नहीं पता, अपनी आंखों से देखा हो ना देखा हो, लेकिन लेकिन हमारा मन नहीं मानता कि श्रद्धा किसी गैर आदमी के साथ।
अरे यार नहीं करनी थी मुझे इतनी जल्दी शादी। हम दोनों के बीच पति पत्नी जैसा कभी कुछ नहीं बन सकता। ये तो मुझे सबसे ज्यादा पसंद है। अच्छा ठीक है, एक काम करो, वो आइसक्रीम की दुकान है, तुम्हें जो पसंद है वो ले लो वहां से।
बेरंग दुनिया में एक रंग हो तुम्हें, कैसे भूलूं तुम्हें, हर याद हो तुम्हें। क्यों बढ़ रही है अपनी
जब ये अनजान आदमी के साथ फिसल सकती है तो मेरी जुबान भी लड़खड़ा सकती है।
उसने ये
एक चोट से टूट जाए। हम हमारा रिश्ता इतना कमजोर भी तो नहीं था। मैं मैंने मैंने कोशिश की थी इसे मजबूत रखने की, पर मैं हार गई। मैं, मैं, मैं हार गई, मैं हार गई। आरती का कॉल।
अबे तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इस घर की बहू के बारे में इतना गलत सोचने की, इतना घटिया इल्जाम लगाने की? परवरिश का तुमने गंदा और गलत साबित कर दिया।
चाचू संभाल के। अभय, मैं बहुत दिनों से देख रहा हूं कि तू श्रद्धा के साथ कितना बुरा बर्ताव कर रहा है, लेकिन मैं सपने में भी नहीं सोच सकता था कि तू इतनी गिरी हुई बात सोच सकता है, और वो भी श्रद्धा के बारे में।
अभय बेटा, एक बार याद तो कर लेते कि किसके बारे में सोच रहे हो, किसके बारे में बोल रहे हो। उसके बारे जो चट्टान की तरह तुम्हारे इस परिवार के साथ हर अच्छे बुरे वक्त में खड़ी रही।
रहने दीजिए भाई साहब, अब ये बड़ा हो गया है, इसे अपनी मनमानी करने दीजिए। तनुजा जी, शिकायत तो हमें आपसे, जिस बच्ची ने इस परिवार को जोड़ के रखा, तो सब कुछ दे दिया इस परिवार के लिए, आपने उसे बेइज्जत होने दी।
सुनाइए, आप भी मुझे ही सुनाइए। पर पापा इस बार सच ये है कि इज्जत उसने नहीं रखी है। आपके भरोसे की, आपके प्यार की, हमारे रिश्ते की। अरे अरे जानता हूं सौ कमियां हैं मुझ में, पर मैं आप सबसे हाथ जोड़ के विनती कर रहा हूं, आज के बाद उस घटिया श्रद्धा का इस घर में किसी ने भी नाम लिया तो देख लेना।
बिल्कुल ठीक किया उस लड़की के साथ, वो उसी लायक है। आज तुमने साबित कर दिया कि जो खुद की परवाह नहीं करते, दूसरों के बारे में सोचते, उनकी परवाह करते, उनका अपने ही घर में अपने ही पति की नजरों में कोई कदर नहीं होती। शाबाश अभय अनुज त्रिपाठी, शाबाश। आज तुमने बहुत बड़ा काम किया है, सही सिला दिया तुमने अपनी पत्नी के हर एक एहसान का। पता है अभय, आज तुमने साबित कर दिया कि मर्द चाहे कितना भी पढ़ा लिखा क्यों ना हो, खुद को कितना भी जिम्मेदार, इज्जतदार, बुद्धिजीवी मानता हो, आखिर में मर्द मर्द ही रहता है। तुम सबके सब मर्द एक जैसे हो, सबके सब। भैया, आज इसने हमारे गुजरे हुए कल की हमें याद दिला दी। सालों पहले हमारे पति ने हम पर इल्जाम लगाया था, वही इल्जाम जो आज तुमने अपनी पत्नी पर लगाया।
और उस वक्त अपने आत्मसम्मान के लिए हम अपना सारा सामान लेकर उस घर को छोड़कर चले आए, जैसे आज श्रद्धा चली गई इस घर को छोड़कर। सबने कहा तू झगड़ालू है, अपने पति से झगड़ा करके घर छोड़कर चली आई है। नहीं, अरे तू कभी झगड़ालू नहीं थी। अपने आत्मसम्मान के लिए घर छोड़कर आ गई जो उसका अपना था। और आज श्रद्धा ने भी वही किया, चली गई वो इस घर को छोड़कर। ये उसका अपना घर था ना। वक्त बदल गया, लोग बदल गए, मगर मर्द मर्द नहीं बदला और ना उसकी घटिया सोच बदली। आज भी पति पत्नी के रिश्ते में पत्नी की जगह वही होती है। जब पत्नी अपने पति पर शक करे तो वो उसका वहम, लेकिन जब पति अपनी पत्नी पर शक करे तो वो अटूट सत्य। शुक्रिया अभय, शुक्रिया हमें फिर से सालों के बाद ये सच याद दिलाने के लिए।
बुआ जी।
नहीं, अभी मेरी बात पूरी नहीं हुई है। हम अपने भाइयों के यहाँ पर रहते, उनके दिल में बसते हैं। आज तक इस घर के किसी भी मामले में हमने दखल नहीं दी, लेकिन आज जो हुआ नहीं होना चाहिए था अभय, नहीं होना चाहिए था। जो हुआ वो हमसे नहीं देखा जा रहा, नहीं हो रहा है बर्दाश्त, टूट गए हम। अरे उस बच्ची के साथ इतना बड़ा अन्याय हुआ और हम उसके लिए आज कुछ नहीं कर पाए। हम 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 कुछ नहीं कर पाए, हमसे कितना बड़ा पाप हो गया। सच हमेशा कड़वा होता है, लेकिन सच सच होता है। जब श्रद्धा की सगी बहन ने तुम पर इल्जाम लगाया, तब इनमें से कौन खड़ा था तुम्हारे साथ? सिर्फ और सिर्फ श्रद्धा ने तुम्हारा साथ दिया, तुम्हारे साथ खड़ी रही। कोई सवाल नहीं किया, कोई सबूत नहीं मांगा तुमसे, सिर्फ भरोसा किया तुम पर।
और आज जब भरोसा करने की बारी तुम्हारी आई अभय, तो तुमने क्या किया? उसे वनवास दे दिया। सबूत चाहिए ना तुम्हें? सच जानना है तुम्हें? हम तुम्हें सब कुछ सच सच बताएंगे कि कैसे इस घर को छोड़ने के बावजूद इस घर की लड़की तुम्हारी बहन आरती, उसी को बचाने में लगी हुई है वो।
किस्मत से टकराती, उलझी लकीरों को सुलझाती श्रद्धा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाइए shemaroo umang.